जी अस्सलाम वालेकुम। हम डिस्कस कर रहे हैं आपके CAF one introduction to accounting. आज के लेक्चर को कंटिन्यू करने से पहले हम थोड़ा सा रिकॉल कर देते हैं जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर चीज़ें डिस्कस की थी। हमने लास्ट वीडियो में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के रिलेटेड डिस्कशन की थी। हमने क्या देखा था कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के कितने के कंपोनेंट्स हमने देखे थे। हमने क्या देखा था कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के पांच कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है एस ओ एफ पी, क्या कौन है ये, क्या चीज़ है? स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, जिसको हम बैलेंस शीट भी कहते हैं। हमने इसमें पढ़ा था कि हम स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में बिजनेस की, Company की फाइनेंशियल पोजीशन बताते हैं एक फिक्स डेट पे। अगर तीस बारह मंथ के हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना रहे हैं, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बना रहे हैं, अगर इकतीस दिसंबर पे हमारा ईयर एंड हो रहा है, हमारी फाइनल डेट है, हम क्या बताएंगे कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस पे हमारे बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन ये है। हमने फिर elements of financial statement discuss किए थे। हमने डिस्कस किया था कि फाइनेंशियल पोजीशन के अंदर तीन एलिमेंट्स हम बताते हैं, एसेट्स, इक्विटी जिसका दूसरा नाम कैपिटल भी है, और तीसरी चीज़ हम इसमें बताते हैं लायबिलिटीज़। हम बताते हैं कि बैलेंस शीट डेट पर स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन जिस डेट पर बन रही है उस डेट पर बिजनेस के पास कितने एसेट्स हैं। हमने एसेट्स की डेफिनेशन डिटेल में लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी। फिर हम इसमें बताते हैं कि हमारे पास कैपिटल कितना है, बिजनेस की इक्विटी कितनी है। इसमें हम बताते हैं कि बिजनेस की लायबिलिटीज़ कितनी है। उन लायबिलिटीज़ में ऐसी कौन सी लायबिलिटीज़ हैं जो हमने बारह मंथ के अंदर पे करनी है। मतलब है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस पे अगर मैं फाइनेंशियल पोजीशन बना रहा हूँ, बैलेंस शीट बना रहा हूँ, तो मैं लायबिलिटीज़ को आपस में डिफरेंशिएट करूँगा उस डेट पे कि कौन सी लायबिलिटीज़ हैं जो मैं इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले एक साल में पे करनी है, और कौन सी लायबिलिटीज़ हैं जो मैंने एक साल के बाद पे ऑफ करनी है। वो ज़्यादातर कौन से होते हैं? लोन्स होते हैं। लोन की जो रीपेमेंट होती है वो तीन साल बाद होती है, चार साल बाद होती है। इसी तरह मैं स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन में एसेट्स को भी डिफ्रेंशिएट करूंगा कि कौन से एसेट्स हैं जो मुझे एक साल से ज़्यादा अरसा के लिए बेनिफिट्स देंगे, और ऐसे कौन से एसेट्स हैं जो मुझे एक साल से कम अरसा के लिए बेनिफिट देंगे। इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस पे हम खड़े हैं, हम फाइनेंशियल पोजीशन बना रहे हैं, बैलेंस शीट बना रहे हैं। हम क्या देखेंगे कि अब जो inventory है, हमारा स्टॉक है, वो मैंने अगले बारह मंथ में क्या करना है। उसको जो मेरे पास आज की डेट पर पड़ा हुआ है स्टॉक, मेरा एसेट है, मैंने अगले बारह मंथ में सारा सेल करना है। मे बी अगले दिन ही वो सेल हो, नए साल के पहले दिन में सेल हो जाए। उसने मुझे कब कित, कितने अरसे में बेनिफिट प्रोवाइड करना है? एक साल से कम अरसे में बेनिफिट प्रोवाइड करना है।
तमाम वो एसेट्स जिन जो मुझे एक साल से कम अरसे में बेनिफिट प्रोवाइड करेंगे या जिनका जो पीरियड है, जो उनकी लाइफ है एज ए एसेट वो एक साल या उससे कम है, उनको मैं करंट एसेट्स में क्लासीफाई करता हूँ। जैसे cash and bank, cash and bank क्या होता है, मैं हो सकता है अगले दिन ही क्या कर दूँ, पेमेंट कर दूँ, उसमें कोई inventory परचेज़ करूँ, उसको आगे सेल करूँ। ये आपका क्या है, कैश एंड बैंक आपका डेली बेसिस पे क्या हो रहा होता है, आपका यूज़ हो रहा होता है, आपके एसेट इस्तेमाल हो रहा होता है। तो इसकी लाइफ, ये कौन सी लाइफ होती है, इसकी लाइफ लेस देन वन ईयर होती है, इसको हम करंट एसेट कहते हैं। इसी तरह आपका प्लांट, आपका, आपकी फैक्ट्री, वो आप बीस साल, पच्चीस साल, इवन के सौ साल तक भी यूज़ हो रही होती है। तो सौ साल तक आपको जो एसेट्स बेनिफिट देंगे, वो एसेट्स जो आपको मोर देन वन ईयर जिनकी यूज़फुल लाइफ हो, जिनकी लाइफ हो, उनको आप कहते हैं नॉन करंट एसेट्स। इसी तरह लाइबिलिटीज़ जिनको मैं डिफ्रेंशिएट किया था कि अगर उनकी लाइफ एक साल से ज़्यादा है, अगर मैंने उनकी एक साल के बाद पेमेंट करनी है, वो मेरी क्या होगी, नॉन करंट लाइबिलिटी होगी। अगर मैंने एक साल के अंदर लाइबिलिटी पे करनी है, वो क्या होगी, करंट लाइबिलिटी होगी। फिर हमने क्या किया था कि हमने डिस्कस किया था, हमारे पास दूसरा जो कंपोनेंट है वो है एस ओ सी आई। इसको हम स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, इसका फुल नेम है, इसको हम इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं, इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी कहते हैं। फिर हमारे पास थर्ड था statement of changes in equity, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको उसका नाम पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपके पांच कंपोनेंट्स हैं। फिर हमने डिस्कस किया था कि आपकी जो लास्ट फोर्थ है वो है स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो, ये भी बनाना हमारे सिलेबस में नहीं है। फिर आपका जो लास्ट था वो notes to the financial statements थे। जो आपकी लास्ट कंपोनेंट है आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का वो कौन सा है, notes to the financial statement. हम एस ओ सी आई में बताते हैं आपके इनकम एंड एक्सपेंसेस। फिर हमने डिस्कस किया था लास्ट वीडियो के अंदर एलिमेंट्स ऑफ Financial Statements. देखें अब कंपोनेंट्स Financial Statements के और हैं, एलिमेंट्स और हैं, तो आपने इन दोनों के अंदर अब डिफ्रेंशिएट करना है, आपने खुद आइडेंटिफाई करना है, आपको पता होना चाहिए। तो क्वेश्चन में आता है आप पाँच नंबर की थ्योरी की आप elements of financial statements define करें। आप अगर कंपोनेंट लिख कर आ जाते हैं, डिफाइन करके आ जाते हैं, तो आपको ज़ीरो मार्क्स मिलेंगे। पहला आपका एलिमेंट कौन है, एसेट्स। दूसरा, दूसरा आपका जो एलिमेंट है वो है लायबिलिटीज़। एलिमेंट्स वो हैं जो हम कंपोनेंट्स ऑफ Financial Statements के अंदर बताते हैं, जैसे कि एस ओ पी के अंदर हम एसेट्स के बारे में बताते हैं, लायबिलिटीज़ के बारे में बताते हैं, कैपिटल के बारे में बताते हैं। इसी तरह जो एस ओ सी आई है उसके अंदर आप बताते हो इनकम के बारे में, एंड एक्सपेंसेस के बारे में। किस तरह से बताते हो वो अभी दूर की बातें हैं, हमने उनको क्या करना है अभी सीखना है कि हम, क्योंकि हम वही सीख रहे हैं ना। जो मेन हमारा पर्पज़ क्या है Accounting का, मेन हमारा पर्पज़ क्या है Accounting का कि हम Financial Statements बनाते हैं। Financial Statements बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या है। आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, जो यहाँ से हम अपनी डिस्कशन स्टार्ट करनी है, हमने Financial Statements का ऑब्जेक्टिव बताना है। मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि Financial Statements के यूज़र्स होते हैं। यूज़र्स कौन से होते हैं, मेन कंसर्न किसका होता है, इन्वेस्टर्स का होता है। इन्वेस्टर्स के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जी हम शु-, साल के स्टार्ट पे कहाँ पर थे और साल गुजर गया, हमने बिजनेस किए, हम साल के एंड पर कहाँ पर पहुँचे हैं, हमने कितने प्रॉफिट्स अर्न किए हैं, हमें कितने लॉसेज इनकर किए हैं, कर हुए हैं, क्या प्रॉ-, प्रॉफिटेबिलिटी है, क्या पोजीशन है हमारे बिजनेस की, क्या हम फ्यूचर में कंटिन्यू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। ये तो मेन स्टेक होल्डर है। स्टेक होल्डर जिसका बिजनेस में इंटरेस्ट होता है उसे हम क्या कहते हैं, बिजनेस लैंग्वेज में, हमारी फील्ड की लैंग्वेज में हम कहते हैं स्टेक होल्डर। अब इनके अलावा और भी होते हैं लेंडर्स, बैंक्स जो लोन प्रोवाइड करते हैं, लोन प्रोवाइडर्स। अब जिस बैंक ने Company को, बिजनेस को लोन दिया हुआ है 10 करोड़ रुपए का, तो उसका कंसर्न है बिजनेस के साथ। वो इस साल की बिजनेस की परफॉर्मेंस को जानना चाहता है कि बिजनेस की क्या पोजीशन है, पूरे साल में क्या परफॉर्मेंस रही है, क्या वो इस हालत में है कि वो हमें हमारा लोन का प्रिंसिपल विद इंटरेस्ट रीपे कर सके। आपने एएफसी में क्यूएम के अंदर फाइनेंस वाले पोर्शन में इंटरेस्ट और प्रिंसिपल पढ़ा होगा कि जो प्रिंसिपल होता है उस पर इंटरेस्ट होता है लोन पे, तो आपने विद इंटरेस्ट क्या करना होता है, रीपेमेंट करनी होती है। तो लोन लेंडर्स का, लोन प्रोवाइडर्स का कंसर्न होता है, स्टेक होता है, तो वो भी Financial Statements को पढ़ना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि बिजनेस की परफॉर्मेंस क्या है, बिजनेस की इस साल की प्रॉफिटेबिलिटी क्या है। हम आगे पढ़ के सारी चीज़ें अंडरस्टैंड करते जाएंगे, आप भी पढ़ के आपको भी समझ आना लग जाएगी। जब आप Accounting सीख लेंगे थोड़ी बहुत तो आप कहेंगे हाँ जी इस बिज़नेस की कितनी परफॉर्मेंस अच्छी है, लास्ट ईयर की कंपैरेटिव कम है या बेहतर है या बुरी है, आप भी सीख लेंगे। जिस तरह के हमने भी इसी तरह सीखी है। जब हम सीए में आए थे, कैफ वन में आए थे, बिल्कुल आपकी तरह बैठे थे, गोरे कागज़ की तरह, कुछ भी नहीं पता था। तो अब आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मतलब ये है कि आप भी 3 साल बाद, 2 साल बाद Accounting पढ़ा सकोगे। तो ये एक साइकिल है, चेन है, तो आप सीखेंगे फिर सिखाएंगे, तो भी आप सीखें, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा Accounting पढ़ के। फिर लोन प्रोवाइडर्स के अलावा जो मेन फोकस होता है, कंसर्न होता है, वो कस्टमर्स का होता है।
कस्टमर्स का क्या होता है, क्या जो मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रहा हूँ क्या ये फ्यूचर में भी आएगी या नहीं आएगी। उसके अलावा मेन सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर्स या और लोन प्रोवाइडर्स के बाद जो कंसर्न होता है वो होता है एम्प्लॉयज़ का, जो उस बिज़नेस में एम्प्लॉयज़ होते हैं, जो इस बिज़नेस में जॉब कर रहे होते हैं, क्योंकि उनकी क्या कंसर्न होता है, जॉब सिक्योरिटी, एम्प्लॉयमेंट, उनका क्या होता है, कंसर्न होता है। अगर वो देख रहे हैं कि बिज़नेस परफॉर्मेंस अच्छी जा रही है, प्रॉफिटेबिलिटी जा रही है, उनको बोनसेस मिलेंगे और बिज़नेस क्या उनको ल-, उनको ये अंदाज़ा लगा लेंगे कि बिज़नेस फ्यूचर में क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, ऑपरेट करेगा। तो उसमें उन्होंने क्या करना है कि वो खुश होंगे कि हमारी जॉब सिक्योर है। अगर बिज़नेस लॉसेज इनकर कर रहा है, बिज़नेस को लगातार तीन सालों में लॉसेज आ रहे हैं, जैसे कि आपका पी आई ए लॉसेज में था पाँच छः साल से, अरबों डॉलर का उसका लॉस था। इस तरह से जैसे कि आपका रेलवे स्टेशन क्या है, रेलवे जो प्रॉपर पूरी आपकी इंडस्ट्री है वो लॉसेज में है पाँच सात सालों से पिछलों से। इसी तरह आपकी जो पाकिस्तान स्टील मिल है वो आठ दस सालों से ज़्यादा अर्सा हो गया वो लॉसेज में जा रही है, एनुअल लॉसेज में जा रही है, वो इवन कि अब बंद हो गई है, उसके एम्प्लॉयज़ को सैलरी ही नहीं मिल रही। तो आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका स्टेक होता है Financial Statements में, बिज़नेस में कि जी हाँ बिज़नेस किस तरफ जा रहा है, क्या हमारी जॉब सिक्योरिटी है, क्या हमारी जो एम्प्लॉयमेंट है वो सिक्योर है। तो इसलिए जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका भी मेन कंसर्न होता है, वो आपका क्या होता है, मेन उनका इंटरेस्ट होता है। फिर आपके पास गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का क्या स्टेक है, गवर्नमेंट क्या करती है, आपसे टैक्सेस ले रही होती है, क्योंकि गवर्नमेंट अगर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है तो गवर्नमेंट का बेनिफिट है, गवर्नमेंट बिजनेस के प्रॉफिट से भी टैक्स लेगी, गवर्नमेंट सेल्स पे भी क्या लेगी, सेल्स टैक्स लेगी, और गवर्नमेंट जो एम्प्लॉय को सैलरीज होंगी तो सैलरी इनकम पे एम्प्लॉयज़ भी क्या करेंगे, टैक्स पे करेंगे, गवर्नमेंट का भी रेवेन्यू ज़्यादा होगा और आपकी कंट्री का भी जो एम्प्लॉयमेंट रेट है, आप इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे, चैप्टर आपका आई थिंक सिक्स सेवन है एट है, उसमें आप इसमें डिटेल में पढ़ेंगे एम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा। उसमें बिज़नेस का भी मेन कंसर्न होता है, बिज़नेस भी मेन वो होती है। वो यहाँ पर लिखे हुए ऑब्जेक्टिव हमारा कि हमारा क्या है, इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर क्या होता है, प्रॉफिट्स अर्न कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्योंकि इन्वेस्टर ने रिस्क, रिस्क लिया हुआ है, तो वो जानना चाहते हैं कि हमने जो रिस्क लिया है क्या हमें अपने रिस्क पे रिटर्न भी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, अगर रिटर्न मिल रहा है तो कितना मिल रहा है। क्योंकि इन्वेस्टर के पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। अगर उसके पास दस लाख रुपए हैं तो वो दस लाख को किसी बैंक में डिपॉजिट करवा के उस पर आठ परसेंट रिटर्न ले सकता है। अगर वो उसको एक प्रॉफिट एंड लॉस में क्या कर रहा है, अगर एक रिस्क में जा रहा है तो उसकी एक्सपेक्टेशन है कि मुझे बारह से तेरह परसेंट रिटर्न मिलना चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ पर वो रिस्क ले रहा होता है। बैंक डिपॉजिट में उसका रिस्क नहीं होता, डिपॉजिट करवाता है जस्ट उस पर क्या आता है, इंटरेस्ट आता है, प्रॉफिट आता है। वो जहाँ पर रिस्क ले रहा है तो वो रिटर्न भी ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा होता है, तो वो जानना चाहता है कि बिज़नेस का रिटर्न कितना आ रहा है, बिज़नेस का प्रॉफिट कितना आ रहा है।
लेंडर्स, आपके loan providers, banks, financial institutions, तो ये भी क्या होता है, इनका भी स्टेक होता है क्या जो बिज़नेस की परफॉर्मेंस है इतनी है कि वो फ्यूचर में पाँच छः साल जो उन्होंने रिटर्न लोन की रीपेमेंट करनी है विद इंटरेस्ट, क्या वो कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। सप्लायर्स, सप्लायर से हम क्या करते हैं, inventory परचेज करते हैं, डिफरेंट आइटम्स परचेज करते हैं, वो कैश में भी परचेज करते हैं, क्रेडिट में भी परचेज करते हैं। क्योंकि अगर हमारा बिजनेस सही परफॉर्म कर रहा होगा, प्रॉफिट्स अर्न कर रहा होगा, तभी हम क्या करेंगे, सप्लायर से चीज़ें परचेज करेंगे। अगर हमारा बिजनेस लॉसेज में जा रहा है तो हमारी परचेजेज कम होती जाएंगी, तो जो सप्लायर के जो सेल्स हैं वो भी कम होती जाएंगी। अगर हमने चीज़ें उधार पर परचेज़ की हुई हैं तो हमारी जो रिपेमेंट के चांसेस हैं वो भी क्या होते जाएंगे, लॉसेज के केस में कम होते जाएंगे। तो सप्लायर का भी क्या है, इसमें स्टेक है। उसके अलावा गवर्नमेंट का भी स्टेक अभी आपको मैंने बता दिया। गवर्नमेंट के अलावा पब्लिक, पब्लिक की बहुत सारी आपके यहाँ पर इंटरेस्ट आ सकते हैं। अगर किसी एरिया में एक आप प्लांट बनवाते हो, जैसे कि मैं बात कर लूँ आपकी जो बड़े ग्रुप्स हैं, जैसे कि आपका मेपल लीफ बहुत बड़ी प्लांट है उसका मियाँवाली में, उन्होंने वहाँ पर आपको सराउंडिंग में सोसाइटी डेवलप करके दी हुई है। वो अपनी बिजली जनरेट करते हैं, वो सारा वही प्रोवाइड करते हैं अपनी सोसाइटी के अंदर वहाँ पर। तो वहाँ पर जो लोकल पब्लिक है उनको भी बहुत सारा बेनिफिट है। तो वहाँ पर की जो लोकल पब्लिक होती है, जब कोई नया बिजनेस स्टार्ट होता है, वहाँ की लोकल पब्लिक को एज ए वहाँ पर लेबर के तौर पर उनके क्वालिफिकेशन के मुताबिक वहाँ पर उनको प्रेफरेंस मिलती है। और जहाँ पर वो एक प्रोडक्ट बन रही होती है उस एरिया में वो चीज़ें काफ़ी सस्ती मिल रही होती हैं, उनकी वहाँ पर सेल प्राइसेस, रिटेल प्राइसेस काफ़ी लो होती हैं। तो हर चीज़ में एम्प्लॉयमेंट में उनको क्या मिल रही होती है, वो उनको क्या करते हैं, बेनिफिट मिल रहा होता है, प्रेफरेंस मिल रही होती है। पर जनरल पब्लिक वहाँ में क्या होता है, इंटरेस्ट होता है। जी एम्प्लॉयज़, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, कस्टमर्स भी डिस्कस कर चुके हैं, एंड मैनेजर्स। अब मैनेजर्स का क्या इंटरेस्ट होता है, ये भी एक तरह के एम्प्लॉई होते हैं, इनके भी क्या होते हैं, टारगेट बेस्ड बोनस बोनसेस होते हैं, बेनिफिट्स होते हैं। तो ये उनकी बेस पे ये क्या करते हैं, आपस में इनके भी इंटरेस्ट होते हैं। तो ये जानना चाहते हैं क्या हमारे जो टारगेट्स हैं हमने वो अचीव किए हैं कि नहीं किए, अगर अचीव किए हैं तो हमें कितना बोनस मिलेगा, कितना नहीं मिलेगा। ये था आपका ऑब्जेक्टिव। हमने भी डिस्कस किए हैं यूजेस ऑफ Financial Statements. आपकी स्टडी टेस्ट के चैप्टर वन में ये लिखे हुए हैं, आप पढ़ लीजिएगा। इस पे तीन चार मार्क्स का क्वेश्चन भी आ सकते हैं थ्योरेटिकल वे में या न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल नहीं सॉरी एमसीक्यूज। अब हम देखते हैं, कंटिन्यू करते हैं अपनी Accounting की डेफिनेशन से। हमने Accounting की डेफिनेशन में क्या कहा था कि एक बिजनेस होता है, बिजनेस में क्या होती है, बिजनेस ट्रांजैक्शन होती है।
ट्रांजैक्शन को हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, उसको हम एनालाइज करते हैं, फिर हम क्या करते हैं, समराइज करते हैं, उसको हम फिर क्या करते हैं, रिपोर्ट करते हैं, reporting in the form of financial statements. तो हमने क्या कर लिया है, थ्योरेटिकल पोर्शन काफ़ी सारा डिस्कस कर लिया है। अब हम कहाँ जाते हैं, हमने बिजनेस को भी डिस्कस किया है, हमने रिपोर्टिंग में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को भी डिस्कस कर लिया है थ्योरेटिकल वे में, जितना हमें भी स्टेज पे करना चाहिए था। अभी हम जाते हैं आज के इस लेक्चर में हम बिजनेस ट्रांजैक्शन को भी डिस्कस करेंगे एंड रिकॉर्डिंग को भी डिस्कस करेंगे कि हम किस तरह रिकॉर्ड करते हैं और क्या रूल्स हैं, क्या पॉलिसीज़ हैं। फिर हम कुछ ट्रांजैक्शंस यहाँ पर लिख के उनको रिकॉर्ड भी करेंगे। पहले हम बिजनेस ट्रांजैक्शन की डेफिनेशन देखते हैं कि बिजनेस ट्रांजैक्शन को किस तरह से डिफाइन किया गया है। जी, business transaction, business transaction is an interaction between business and customer, supplier और any other party with whom they do business. मतलब बिजनेस अपनी जो बिजनेस ट्रांजैक्शन करेगा कस्टमर के साथ, सप्लायर के साथ या अदर पर्सन जिनके साथ वो बिजनेस करते हैं। अब बिजनेस क्या होता है, it is an अब ट्रांजैक्शन क्या होती है, it is an economic event that must be recorded in the business accounting system. Accounting system क्या होता है, जिसके अंदर हम क्या कर रहे होते हैं, बिजनेस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। अब Accounting सिस्टम में रिकॉर्डिंग से लेकर Financial Statement, स्टेटमेंट्स पूरे का पूरा पूरा इसमें कवर हो जाता है। अब ये हम देखते हैं कि हमारे पास ट्रांजैक्शंस क्या हो सकती हैं। कैश सेल्स ऑफ गुड्स और services, credit sales of goods और सर्विसेज। अभी हम इसी वीडियो में काफ़ी सारी आपकी टर्म्स डिस्कस करेंगे जो आपकी आगे बहुत दफ़ा यूज़ होनी है। तो आप ये वीडियो बेसिक, अगर जो आप फर्स्ट स्टेप Accounting पढ़ रहे हो तो काफ़ी कंपलसरी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको आगे कंटिन्यू करने के लिए। आप receipt of cash from a customer to whom a sale on credit has been made, कि आपने कस्टमर को दस दिन आज credit पे सेल की, दस दिन बाद उसने आपको उस उधार की पेमेंट कर दी, तो आपने जिस दिन आपने सेल की है उस दिन भी वो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करनी है, जिस दिन आपको पैसे रिसीव हुए हैं उस उधार की सेल के वो भी आपने रिकॉर्ड करने हैं। किस तरह रिकॉर्ड करने हैं वही तो हमने सीखना है। Cash purchase of raw materials और गुड्स, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, आप मैन्युफैक्चर करके क्या कर रहे हो, चीज़ें बेच रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग हमारे सिलेबस में नहीं है, हमारे सिलेबस में जस्ट ट्रेडिंग है। हमने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था कि आपकी बिजनेस तीन तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, एक होती है आपकी सर्विसेज, एक होती है आपकी गुड्स।
गुड्स में आप मैन्युफैक्चर भी कर सकते हो, आप ट्रेडिंग भी कर सकते हो। गुड्स हमारे सिलेबस में जस्ट गुड्स है और गुड्स में जस्ट ट्रेडिंग है। ट्रेडिंग में क्या होता है, आप चीज़ें परचेज करते हो बनी बनाई, उनको फर्दर प्रॉफिट पे थोड़ा मार्जिन ऐड करके करके आप क्या कर देते हो, सेल कर देते हो। ये आपकी डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शन है। आपने कोई लोन लिया, बिजनेस की ट्रांजैक्शन है, बिजनेस अपनी एक लायबिलिटी इंक्रीज कर ली, क्योंकि लोन क्या है, लायबिलिटी है, ऑब्लिगेशन है, present obligation as a result of past event. Loan लिया वो पास्ट हो गया, आज मेरी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको मैंने रीपे करना है। एंड जब उसको मैं सेटल करूँगा फ्यूचर में तो उससे क्या होगा, इकोनॉमिक आउटफ्लोज होंगे। जब मैं कैश पेमेंट करूँगा तो उससे मेरे इकोनॉमिक्स आउटफ्लोज होने हैं कि नहीं होने, तो ये आपकी ट्रांजैक्शन है। अगर आप एक उस लोन के ऊपर इंटरेस्ट की पेमेंट करते हो या आप लोन का प्रिंसिपल रीपे कर रहे हो, अगर आप इंटरेस्ट की पेमेंट करते हो तो आपका एक्सपेंस है, ठीक है ना। सूद आप जो इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो आप लोन के ऊपर वो आपका एक्सपेंस है बिजनेस का, आपका एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है। जब आप एक्सपेंस इंक्रीज, आप एक जगह पे आपका एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है, आप कहाँ पर रिकॉर्ड करोगे, प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करोगे। एंड दूसरी तरफ उसी ट्रांजैक्शन में आप जो इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहे हो, आपका कैश भी तो कम हो रहा है ना बिजनेस के अंदर, तो आप क्या करोगे, अपना कैश भी रिकॉर्ड करोगे कि जी मेरा इतने से मेरा कैश कम हुआ है, इतने से मेरा एक्सपेंस ज़्यादा हुआ है। तो यहाँ पर मैं एक बात रिलेट करूँ, एक ही ट्रांजैक्शन हुई है इंटरेस्ट एक्सपेंस की पेमेंट, लेकिन मैंने दो element of financial statements discuss किए हैं इसके अंदर, एक्सपेंस एंड एसेट। मतलब क्या हुआ, हर ट्रांजैक्शन का डबल इफेक्ट होता है। पहले हम कुछ Accounting टर्म्स पढ़ते हैं, उसके बाद हम कहाँ जाएंगे, रिकॉर्डिंग की तरफ जाएंगे कि हम ट्रांजैक्शन को किस तरह से रिकॉर्ड करेंगे। पहले हम देखते हैं जी हम क्या करते हैं, सेल्स मेन इवेंट है बिजनेस का। अब सेल्स हमारे पास दो तरह की हो सकती हैं। पहली सेल हमारे पास क्या होगी कि हमने क्या की, कैश में सेल की। आप क्या करते हो, कैश में सेल करते हो। कस्टमर आपके पास आता है, आपने उसको गुड्स दी, उसने आपको उसी पॉइंट पे कैश दिया, आपने एंट्री को रिकॉर्ड कर लिया, इसमें कोई मसला नहीं है। दूसरा, आप किस तरह की आप बिजनेस करते हो कि आपकी बिजनेस में यह है कि आप क्रेडिट पर भी सेल करते हो, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रेडिट सेल्स कहते हैं। अगर मैं उर्दू में लिखूं तो उधार। कि आप क्या करते हो, क्रेडिट पर सेल्स करते हो। अब क्रेडिट पर सेल करने में आपको उस दिन तो पैसे रिसीव नहीं हुए, ठीक है ना जी। अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दी थी कि आपने क्या किया है कि उधार पे, सॉरी, आपने इंटरेस्ट की पेमेंट की है, इंटरेस्ट एक्सपेंस की पेमेंट की है। अब वहाँ पर मैंने दो एलिमेंट्स ऑफ Financial Statements बताए थे कि एक ट्रांजैक्शन में दो एलिमेंट डिस्कस हो रहे हैं, एक्सपेंस एंड आपकी क्या हो रही है, कैश एसेट आपका डिस्कस हो रहा है इसके अंदर। अब अगर मैं क्रेडिट सेल्स की बात करूं, अब जिस दिन अगर मैंने आज सेल की है तो मैंने क्या करना है, उसको आप Accounting में क्या करते हो, हर ट्रांजैक्शन का डुअल इफेक्ट होता है, डुअल इम्पैक्ट होता है। तो क्रेडिट सेल में जिनको आप क्या करते हो, जिस कस्टमर को आप क्रेडिट पे सेल कर रहे होते हो उस कस्टमर को हम क्या कहते हैं, डेटर या ट्रेड रिसीवेबल या ट्रेड, ट्रेड डेटर। जी ये आपके उस कस्टमर का नाम है, Accounting में टर्म्स हैं जिनको आप क्या करते हो, क्रेडिट पे सेल करते हो। ये आपकी क्या है, सेल्स। अगर हम परचेज देखें तो हमारे पास इस तरह जिस तरह हम सेल्स करते हैं, हम परचेज करने के बाद सेल्स करते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, परचेज को भी देखते हैं हम यहाँ पर। परचेज भी दो तरह की होती हैं, एक आपकी होती है कैश परचेजेस, कि आप, आप सप्लायर के पास गए, आपने वहाँ से क्या ली कि गुड्स ली, फ़ौरन पेमेंट कर दी। आपकी दूसरी आपके पास क्या है कि आप क्या करते हो, क्रेडिट परचेज करते हो, आप उधार पे परचेज करते हो। जो आप जिस सप्लायर से आप उधार पे परचेज करोगे उस सप्लायर का एक और नाम भी है Accounting में। Accounting में हम उसको कहते हैं क्रेडिट परचेज। आप जब आप कर रहे होते हो तो आप क्या करते हो, उस सप्लायर को हम कहते हैं क्रेडिटर, उसको हम कहते हैं ट्रेड पेबल या उसको हम कहते हैं ट्रेड क्रेडिटर। ठीक है जी, ये हमारे क्या हैं, तीन नाम हैं क्रेडिट परचेज वाले पर्सन के। अब हम एक और यहाँ पर टर्म्स कुछ डिस्कस करते हैं, गुड्स, जो बहुत ज़्यादा दफ़ा यूज़ हो रही होंगी। अभी हम जब ट्रांजैक्शन को रिकॉर्डिंग में जा रहे होंगे तो हम क्या देखेंगे कि हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें आ रही होंगी, गुड्स नाम आ रहा होगा, स्टॉक आ रहा होगा, inventory आ रहा होगा। गुड्स, स्टॉक, inventory. अब हम देखते हैं कि डिफरेंट बिजनेसेस को डिस्कस करते हैं एक एग्जांपल को कोट करने के लिए कि एक बिजनेस है वो उसका स्टेशनरी का काम करता है। अब जब वो स्टेशनरी के आइटम परचेज करेगा, जैसे कि आपकी ball points, lead pencils, markers, pointers, sharpeners, razors या इंक पेन्स, ये क्या है, सारी स्टेशनरी है। जब वो स्टेशनरी परचेज करेगा तो वो क्या कहेगा, मैंने गुड्स, स्टॉक, inventory परचेज किया। क्योंकि जो मतलब ये है कि जो बिजनेस की प्रिंसिपल मेन एक्टिविटी होती है वो परचेज जिसको उसने आगे मार्जिन पर सेल करना है, उस परचेज को हम क्या कहते हैं, गु-, inventory कहते हैं, गुड्स कहते हैं, स्टॉक कहते हैं। फिर अगर हम ऐसी कोई चीज़ परचेज करते हैं, कोई एसेट परचेज करते हैं, जैसे कि बिजनेस ने फर्नीचर परचेज़ किया, स्टेशनरी की शॉप है, उसने फर्नीचर परचेज़ किया होगा उसके अंदर स्टेशनरी रखने के लिए। अब वो फर्नीचर गुड्स नहीं है, अब वो फर्नीचर स्टॉक नहीं है, वो फर्नीचर inventory नहीं है, वो क्या है, एसेट है। उसके लिए नाम यूज़ होगा फर्नीचर, कि business has purchase furniture for rupees one lakh on cash या credit. ठीक है, तो हम क्या देखते हैं कि गुड्स वो क्या चीज़ है, स्टॉक क्या चीज़ है, वो चीज़ें जो बिजनेस क्या कर रहा है, सेल कर रहा है कि उसने प्रॉफिट पर, सॉरी, वो चीज़ें जो बिजनेस परचेज कर रहा है उसने प्रॉफिट पर सेल करनी है, जो उसका बिजनेस है, जिन गुड्स का, जिन चीज़ों का बिजनेस का है, पर्सन का बिजनेस है मेन, उनको हम क्या कहते हैं, गुड्स कहते हैं, स्टॉक कहते हैं, inventory कहते हैं। अब हमने बिजनेस ट्रांजैक्शन डिस्कस कर ली। बिजनेस ट्रांजैक्शन को डिस्कस करने के बाद अब हम जाते हैं कि बिजनेस ट्रांजैक्शन में हमने क्या डिस्कस किया। अभी कुछ एग्जांपल देखिए। अब मैं लिखवाता हूँ और लिखवाता हूँ आपको, यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन लिखता हूँ कि मिस्टर अली का बिजनेस है, has sold goods for rupees one lakh in cash. अब देखिए एक ट्रांजैक्शन है कि मिस्टर अली का बिजनेस था, मिस्टर अली ने क्या किया है, एक लाख रुपए की गुड्स सोल्ड की हैं, एक लाख रुपए की गुड्स की सेल की है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसमें से अपना एसेट, मैंने क्या कहा था आपको जब हमने लास्ट वीडियो में एलिमेंट्स ऑफ Financial Statements पढ़े थे कि बिजनेस ट्रांजैक्शन में या तो एसेट होगा, एसेट कम या ज़्यादा हो रहा होगा, या क्या हो रहा होगा, लायबिलिटी कम या ज़्यादा हो रही होगी, या कैपिटल या इक्विटी कम या ज़्यादा हो रही होगी, या इनकम कम हो रही होगी या ज़्यादा हो रही होगी, या आपका एक्सपेंस कम हो रहा होगा या ज़्यादा हो रहा होगा। अब हम देखते हैं कि हम ये पांच चीज़ें होंगी हर ट्रांजैक्शन के अंदर, कोई छठी चीज़ इन्वॉल्व नहीं होगी। तो आपने अब हर ट्रांजैक्शन के अंदर पांचों में से कोई चीज़ें हैं आपने वो आइडेंटिफाई करनी है। बिजनेस हैज़ सोल्ड, बिजनेस ने सेल की है, सेल क्या है, बिजनेस की इनकम है। इस ट्रांजैक्शन की वजह से बिजनेस की सेल इंक्रीज हुई है। अगर इस ट्रांजैक्शन से पहले बिजनेस की टोटल सेल्स थी दस लाख रुपए, इस ट्रांजैक्शन के पास बिजनेस की सेल्स हो गई हैं ग्यारह लाख रुपए। तो इस हमने देख लिया, पहली चीज़ क्या हुई है, सेल हुई है। सेल क्या है, हमारी इनकम है। अब इनकम हमारी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। अब इंक्रीज हो रही है, कितनी अमाउंट से इंक्रीज हो रही है, एक लाख रुपए से इंक्रीज हो रही है। ठीक है, अब दूसरा कौन सा इसमें एलिमेंट है कि कैश। अगर मैं सेल कर रहा हूं तो कैश ले भी रहा हूं, बिजनेस में एक लाख रुपए आ रहा है। अब कैश क्या है मेरा, अगर आप देखें तो कैश एसेट है।
रिसोर्स है ना, एसेट है। अब एसेट क्या आ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, बिजनेस के पास कैश आ रहा है, कैश इनफ्लो, जो चीज़ आ रही है मतलब पहले से ज़्यादा हो जाएगी, ये भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है आपकी। इसको हम कहते हैं कि ये भी हो रही है एक लाख रुपए से इंक्रीज हो रही है। अब देखिए ना, हर ट्रांजैक्शन का डबल इम्पैक्ट होता है, हर ट्रांजैक्शन का डुअल इफेक्ट होता है। अब इस डुअल इफेक्ट को रिकॉर्ड करने के लिए Accounting में कॉन्सेप्ट है debit credit का। आपने शायद टर्म यूज़ की होंगी अगर आपने फुकरे मूवी देखी है तो, जिसमें वो बाली ट्यूशन पढ़ने जाते हैं मैम के पास और मैम उसको कहती हैं कि what comes in debit what goes out credit. वो एमी फिल्म वाला रूल था। आज हम Accounting में एक्चुअली रूल पढ़ते हैं कि एक्चुअली में debit credit रूल है क्या। अभी हम जा रहे हैं रिकॉर्डिंग की तरफ। अब हम देखते हैं रिकॉर्डिंग। हमने बिजनेस ट्रांजैक्शन डिस्कस कर ली, हम देखते हैं कि रिकॉर्ड करने की हमारे पास क्या प्रोसीजर्स हैं रिकॉर्डिंग। अब हम रिकॉर्डिंग दो मेथड है हमारे पास रिकॉर्डिंग करने के। अब रिकॉर्डिंग करने के हमारे पास दो मेथड्स हैं, एक है डबल एंट्री बुक कीपिंग, दूसरा हमारे पास है बुक्स ऑफ प्राइम एंट्रीज। ये जो पोर्शन है आपका books of prime entries and double book double entry book keeping, इनमें से हर दफ़ा ब-, दस से बारह नंबर का क्वेश्चन पेपर में कंफर्म आता है। ये फिक्स है, दस से बारह नंबर आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो आपका Accounting का होता है वो कंफर्म आता है। हम पहले सीखते हैं double entry book keeping. Double entry क्या है? अब देखें, आपने अगर ये ट्रांजैक्शन देखें कि मिस्टर अली ने एक लाख रुपए की सेल की है कैश में। अब बिजनेस ने सेल भी रिकॉर्ड करनी है, सेल इनकम है कि इतनी मैंने आज सेल की है, ठीक है ना, एक लाख रुपए की। अब अली ने अपने पास कैश भी रिकॉर्ड करना है कैश बुक में, और जिस तरह खाते मेंटेन हो रहे होते हैं दुकानों के ऊपर, आप शॉप्स पे जाएं तो वो लिखते हैं, एक कॉलम बनाया होता है उन्होंने अपने रजिस्टर के ऊपर कि आज मैंने इतने की सेल की और मैंने कितने मुझे पैसे रिसीव हुए हैं। अब एक ट्रांजैक्शन का डबल इफेक्ट है, तो मैं क्या करूँगा, अपने उस रजिस्टर पे, अपने उस खाते पर डबल एंट्री पास करूँगा, एक कैश की पास करूँगा, एक सेल की पास करूँगा। हालांकि वो दुकानदार अनपढ़ होता है, उसने Accounting नहीं पढ़ी होती, उसको debit credit रूल अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं नहीं आ, आ रहा होता, लेकिन फिर भी वो कैश और सेल दोनों को अलग-अलग जगह पर जो उसने उनके लिए स्पेसिफाई की हुई होती है, मुख्तस की हुई होती है, उसमें रिकॉर्ड करता है, लिखता है। हम पहले डिस्कस करते हैं डबल एंट्री बुक कीपिंग को।
अब डबल एंट्री बुक कीपिंग अगर हम देखें, अभी मैंने कहा था कि every transaction has dual effect या इम्पैक्ट। हम उसमें से एक इफेक्ट को कहते हैं debit, एक को कहेंगे credit. उसमें से एक जो इफेक्ट होगा उसको हम कहेंगे debit, इसी के साथ ही लिख लेते हैं, is that one is debit and other is credit. अब ये debit एंड credit वर्ड्स का इटसेल्फ कोई मतलब नहीं है। जिस पर्सन ने Accounting को जिस तरह इन्वेंशन होती है, आप एक चीज़ को आपके माइंड में आती है, आप एक नया रूल बना रहे होते हो, आप उसका नाम लिख लेते हो। जैसे एक बेबी की बर्थ होती है, नया बेबी, आप नया तशरीफ़ फरमा हुए, आप उसका नाम रख लेते हो। अब नाम क्यों रखा है, किस लिए रखा है, कब तक होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा, इसका कोई आंसर नहीं है। जब आप एक नई चीज़, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस अभी हम एग्जिस्ट कर रहे हैं, हम उसी से क्या कर रहे हैं, गुजर रहे हैं। अब कोरोना वायरस उन्होंने कोविड नाइन्टीन नाम रख दिया है तो रख दिया है, क्यों रखा है, क्या मतलब है, एटसेट्रा एटसेट्रा, कोई बात नहीं। Just debit and credit rule है, नाम है कि एक ट्रांजैक्शन जो हम हैं डुअल है, उसका हमने इम्पैक्ट आइडेंटिफाई किया कि अभी हमने ये ट्रांजैक्शन में आइडेंटिफाई किया कि इस ट्रांजैक्शन के दो इम्पैक्ट्स आ रहे हैं। एक क्या है कि सेल इनकम इंक्रीज हो रही है एक लाख रुपए की, दूसरा क्या है कि कैश, कैश क्या है आपका एसेट है, आपका एसेट इंक्रीज हो रहा है एक लाख रुपए का, ये आपका इम्पैक्ट है, ठीक है ना। अब ये इसके दो इम्पैक्ट्स हैं, इसको एक को हम debit कहेंगे, एक को हम credit कहेंगे। उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि हम कब किसको debit कहेंगे, कब किसको credit कहेंगे। तो हम उसके लिए भी हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं कि debit एंड credit कब कब हमने रिकॉर्ड करना है, debit credit रूल। जी पहले पास हमने कहा था कि पांच एलिमेंट्स हैं Financial Statements के। अब वो पांच एलिमेंट्स ही का, उन पांचों में से कोई ना कोई होगा आपकी ट्रांजैक्शन के अंदर, ठीक है। अभी चलें देखते हैं। पहली बात कि debit कब कब करेंगे, debit कब कब करेंगे। पहला केस इंक्रीज इन एसेट। जब भी एसेट इंक्रीज होगा, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं देखूं मेरी ट्रांजैक्शन में एग्जांपल में कैश एसेट मेरा एक लाख रुपए से इंक्रीज हो रहा है। अगर मैं डबल एंट्री रिकॉर्ड करूं debit credit रूल को फॉलो करते हुए, तो मेरा क्या होगा, एसेट कैश debit होगा एक लाख रुपए से। ठीक है जी, कैश मेरा क्या होगा, debit होगा एक लाख रुपए से। अब हर ट्रांजैक्शन का डबल इम्पैक्ट होता है, एक इम्पैक्ट को हम debit कहते हैं, दूसरा फिर क्या होगा, credit होगा। ठीक है ना, अगर एक debit है तो एक credit होगा। डुअल इम्पैक्ट होता है हर ट्रांजैक्शन का और वो इम्पैक्ट इक्वल होता है। अगर एसेट जितनी अमाउंट से इंक्रीज हो रहा है इस ट्रांजैक्शन में, उतनी अमाउंट से क्या इंक्रीज हो रही है, आपकी इनकम भी इंक्रीज हो रही है। तो फिर अगर मैं इस डबल एंट्री को रिकॉर्ड करूं, अगर मैं यहाँ पर लिखूं debit का कॉलम बनाऊं, अगर साथ में मैं credit का कॉलम भी बनाऊं, अगर मैं डबल एंट्री रिकॉर्ड करूं तो मैं कहता हूं कैश मेरा हो रहा है debit एक लाख रुपए से, और मेरी फिर सेल क्या होगी, credit होगी एक लाख रुपए से। जी ये है आपकी डबल एंट्री बुक कीपिंग। ठीक है जी, अभी हम रूल पढ़े हैं, हमने प्रैक्टिस करनी है अच्छी खासी, हमने सीखना है, हमने अकाउंटेंट बनना है। दूसरा आपका क्या है कि आप कब debit करोगे, इंक्रीज इन एसेट है तो आप debit करोगे, इंक्रीज इन एक्सपेंस है तो आप क्या करोगे, debit करोगे। इंक्रीज इन एक्सपेंस जब हो रहा होगा आप आइडेंटिफाई करोगे, जिस तरह भी मैंने ट्रांजैक्शन में आइडेंटिफाई किया था ना कि कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, सेल, इनकम है, कैश, एक्सपेंस, एसेट है। अब इंक्रीज हो रही है इनकम, इंक्रीज हो रहा है एसेट, एसेट इंक्रीज हुआ मैंने debit कर दिया, उसका जो डुअल इम्पैक्ट है वो credit होना था तो सेल क्या होगी, credit हो गई। अभी हम जब credit का रूल पढ़ेंगे कि कब कब credit हमने करना है किसी चीज़ को, उसमें हम देखेंगे कि जब इनकम इंक्रीज होगी तो क्या हो जाएगी, credit हो जाएगी। थर्ड debit, जब आपकी लायबिलिटी डिक्रीज होगी, decrease in liability, decrease in liability की केस में आप क्या करते हो, लायबिलिटी को debit करते हो। मतलब क्या हो, जब आप लोन की रीपेमेंट करोगे, लोन आपका अगर मेरा इस साल के स्टार्ट में था दस लाख का लोन मैंने लिया हुआ था बैंक से, इस साल में मैंने क्या की ट्रांजैक्शन एक हुई, बिजनेस ने पाँच लाख रुपए का लोन वापस कर दिया बैंक को। अब इस ट्रांजैक्शन के बाद मेरा लोन, मेरी ऑब्लिगेशन, मेरी लायबिलिटी पाँच लाख से कम हो रही है, तो मैं ट्रांजैक्शन में जब रिकॉर्ड करूंगा, डबल एंट्री रिकॉर्ड करूंगा, मैं लोन को debit करूंगा। हमने किस तरह से ये एलिमेंट्स आइडेंटिफाई करने हैं, किस तरह से हमने ये एंट्रीज रिकॉर्ड करनी है, इसको हम डिटेल में with rules with steps discuss करेंगे, परेशान नहीं होना आपने।
आपका जो फोर्थ है इसके अंदर आता है कि डिक्रीज इन कैपिटल। अगर डिक्रीज इन कैपिटल को हम debit कर रहे हैं तो इंक्रीज इन कैपिटल क्या होगा, credit होगा। अगर इंक्रीज इन एसेट को मैं क्या कर रहा हूँ, debit कर रहा हूँ, तो increase in sorry decrease in asset क्या होगा मेरा, credit होगा। सही है ना जी। अभी हम सारा कुछ डिस्कस करते हैं, देखते हैं। फिर आपके पास आता है कि आपका इनकम आपकी क्या होती है अगर डिक्रीज होती है। इनकम अगर आपकी अगर डिक्रीज होती है तो आप उसको क्या करते हो, debit करते हो। जो डिक्रीज इन कैपिटल है उसको हम कहते हैं ड्राइंग्स। बस आप नाम फ़िलहाल सुन लें तो यहाँ पर देख लें क्या चीज़ है, ये बात की बातें हैं। ठीक है जी। ये आपकी पांच चीज़ें हैं जिनको आप क्या करते हो, इन पांच सिचुएशंस में आप किसी एलिमेंट ऑफ Financial Statements को क्या करते हो, debit करते हो। एसेट इंक्रीज हुआ है तो आपका वो एसेट क्या होगा, debit होगा। आपका एक्सपेंस इंक्रीज हुआ तो आपको क्या होगा, debit होगा। आपकी डिक्रीज इन लायबिलिटी हुई है तो आप उसको क्या करेंगे, debit करेंगे। आपका डिक्रीज इन कैपिटल हुआ है तो आप क्या करेंगे, debit करेंगे। आपकी इनकम डिक्रीज हुई तो आप क्या करेंगे, उसको debit करेंगे। फिर अभी हम देखते हैं कि credit कौन कौन सी आपकी चीज़ें होंगी। इसको मैं हाईलाइट कर दूं अगर। जी, पहली चीज़ जो आपने credit करनी है उसके सामने लिखता हूं मैं, इंक्रीज इन एसेट debit है तो डिक्रीज इन एसेट आपका क्या हुआ, credit हो गया। ठीक है जी। आपका अगर इंक्रीज इन एसेट debit है, क्या था कि आपका डुअल इम्पैक्ट था, हर ट्रांजैक्शन का डुअल इम्पैक्ट था, एक debit तो दूसरा क्या होगा, credit होगा। अगर इंक्रीज इन एसेट debit है तो डिक्रीज इन एसेट क्या हुआ, आपका credit हो गया। अगर हम देखें इंक्रीज, अगर इंक्रीज इन एक्सपेंस आपका debit हो रहा है तो डिक्रीज इन एक्सपेंस आपका क्या होगा, credit होगा। सेम टू सेम अगर आपकी जो लायबिलिटी है वो डिक्रीज होने पे debit हो रही है तो इंक्रीज होने पे क्या होगी, इंक्रीज इन लायबिलिटी के केस में आप क्या करोगे, उसको credit करोगे। अब लायबिलिटी किस तरह इंक्रीज होती है, फॉर एग्जांपल आपने लोन लिया पाँच लाख रुपए का, इस लोन, इस ट्रांजैक्शन से पहले आपका कोई लोन नहीं था, अब इस ट्रांजैक्शन के बाद आपकी जो लायबिलिटी है वो पाँच लाख से इंक्रीज हो रही है।
तो आप क्या करोगे, अपनी लायबिलिटी को credit करोगे। तो साथ में ही लोन के साथ आपके पास कैश आया है, क्योंकि आपको लोन या तो बैंक बैलेंस मिला होगा, आपको चेक मिला होगा या आपको कैश मिला होगा। तो वो कैश या बैंक क्या है, आपका एसेट है। एसेट क्या हुए, इंक्रीज हुए, आपके पास कैश इनफ्लो हुए। तो देखें ट्रांजैक्शन का डुअल इम्पैक्ट है, एक तो कैश आ रहा है, कैश इंक्रीज हो रहा है, एसेट इंक्रीज हो रहा है, तो कैश debit 5 लाख रुपए से, और आपकी लायबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। लायबिलिटी इंक्रीज हो तो हम क्या करते हैं, credit करते हैं। तो आपकी जो लोन है वो भी क्या होगा, 5 लाख से credit होगा। जो हमने अभी रूल पढ़ा था कि every transaction has a dual impact, one is debit and other is credit. तो एसेट debit हुआ, इंक्रीज हुआ इस ट्रांजैक्शन की वजह से, और लायबिलिटी भी इंक्रीज हुई, वो क्या हो गई, credit हो गई। आपने आइडेंटिफाई करना है एलिमेंट्स, कौन से एलिमेंट्स इसमें आपका इफेक्ट हो रहा है, उस एलिमेंट का इंक्रीज है या डिक्रीज है। इंक्रीज है तो क्या वो debit होना है कि credit होना है, आपने ये रूल याद करने हैं, तभी आपको ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने में आसानी होगी। अगर आपको ये रिकॉर्डिंग डबल एंट्री रिकॉर्ड करने आ गई, अगर आपको ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना आएगा तो फिर हमने रिकॉर्डेड ट्रांजैक्शन को ही क्या करना है, एनालाइज करना है। उन्हीं एनालाइज ट्रांजैक्शन को हमने क्या करना है, समराइज करना है। उन्हीं समराइज ट्रांजैक्शन को हमने क्या करना है, रिपोर्ट करना है। ये बेसिक चीज़ है जो Accounting की जो आपकी बेसिक्स हैं वो यह है आपकी डबल एंट्री। अगर आपको ये ना आई तो मतलब यह है कि आपको Accounting कभी भी नहीं आ सकती, ये बात याद रखिएगा। अब मैंने फिर कहा था कि डिक्रीज इन कैपिटल आप क्या करोगे, debit करोगे, तो इंक्रीज इन कैपिटल आप क्या करोगे, आप credit करोगे। अब ये किस तरह से credit होगा, इंक्रीज कैपिटल किस तरह से होगा? मिस्टर अली ने अपना नया बिजनेस स्टार्ट किया, जो उसकी बिजनेस की पहली ट्रांजैक्शन होगी, क्योंकि बिजनेस में अली सबसे पहले अपने पर्सनल पॉकेट से इन्वेस्टमेंट करेगा 10 लाख रुपए की। हमने क्या, क्या कहा था, amount invested by the investor, उसको हम कहते हैं कैपिटल। Accounting टर्म में क्या कहते हैं उसको, कैपिटल कहते हैं। अगर उसने इस ट्रांजैक्शन के पहले बिजनेस में अली ने कुछ भी इन्वेस्ट नहीं किया था तो बिजनेस का कैपिटल था 0। इस ट्रांजैक्शन के बाद बिजनेस का कैपिटल हो गया 10 लाख रुपए। इंक्रीज इन कैपिटल 10 लाख रुपए से, इंक्रीज इन कैपिटल क्या होगा, credit होगा। 10 लाख से मैंने कैपिटल credit कर दिया। फिर दूसरी वही बात रूल है, every transaction has double impact.
One is debit, other is credit. अब हमने इस ट्रांजैक्शन में दूसरा इम्पैक्ट ढूंढना है। कैपिटल बिजनेस में आया, बिजनेस में 10 लाख रुपए आए हैं। इससे पहले बिजनेस के पास कैश 10 लाख रुपए नहीं था, अब 10 लाख रुपए आए हैं, कैश इंक्रीज हुआ है। एसेट, कैश एसेट है, एसेट इंक्रीज हो तो हम क्या करते हैं, debit करते हैं। तो हमारा रूल यहाँ पर फिर कंफर्म हो गया, every transaction has double impact, one is debit, asset debit हुआ 10 लाख रुपए से, अदर इज credit, कैपिटल हमारा 10 लाख से क्या हुआ, credit हुआ। जी पांचवा credit क्या करना है हमने, इंक्रीज इन इनकम। ये तो अभी हमारे पास जीती जा, जागती एग्जांपल पड़ी हुई है। ये ट्रांजैक्शन हमने जो लिखी थी कि बिजनेस ने क्या किया, 1 लाख रुपए की सेल की, सेल क्या है, इनकम है, इनकम इंक्रीज हुई है इस ट्रांजैक्शन की वजह से लाख रुपए। कैश बिजनेस के पास रिसीव हुआ ट्रांजैक्शन की वजह से, कैश क्या है, एसेट है, एसेट इंक्रीज हुआ है तो 1 लाख रुपए से। तो अगर मैं इसको डबल एंट्री रिकॉर्ड करूं तो कैश debit 1 लाख रुपए से, सेल credit 1 लाख रुपए से, ठीक है ना जी। debit और credit दो कॉलम बनाएंगे हम, और जो element of financial statement cash, हम उसको सब एलिमेंट के नाम से। अब देखें Financial Statements हैं, Financial Statements में 5 एलिमेंट्स हैं, assets, liabilities, capital, income and expenses. अब उन एलिमेंट्स के सब एलिमेंट्स हैं। अब एसेट्स कौन कौन से हैं आपके, फिक्स्ड एसेट्स। फिक्स्ड एसेट्स मतलब क्या है, नॉन करंट एसेट्स, वो एसेट जिनकी यूज फुल लाइफ 1 साल से ज़्यादा है। जैसे कि इनटेंजिबल एसेट्स। इंटेंजिबल एसेट्स क्या होते हैं हम बाद में देखेंगे। आपकी प्लांट एंड मशीनरी, आपकी बिल्डिंग, आपकी कार, वो नॉन करंट एसेट्स हैं आपके। वो क्या है, सब, सब एलिमेंट है एसेट्स का, ठीक है। कैश, inventory, अभी हमने टर्म पढ़ी थी ट्रेड रिसीवेबल, डेटर्स, डेटर्स भी क्या है आपके एसेट्स हैं, किस तरह से हैं वो हम बाद में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये आपके सब एलिमेंट्स हैं। जिस तरह कैश आपका क्या है, सब एलिमेंट है। आप ट्रांजैक्शन में जो रिकॉर्ड करते हो, जो डबल एंट्री रिकॉर्ड करते हो, आप वो एलिमेंट का नाम नहीं लिखते, आप सब एलिमेंट आइडेंटिफाई करते हो कि जी कैश क्या है, ये सब एलिमेंट है एसेट का। तो एसेट इंक्रीज हो तो debit होगा, तो कैश भी क्या होगा, debit होगा। सेम टू सेम सेल आपकी क्या है, इनकम है, इनकम इंक्रीज हुई तो आपकी क्या होगी, debit होगी, credit होगी, सॉरी। ये पहली एग्जांपल। अब हम कुछ ट्रांजैक्शन वैसे ही मैं आपको बोलता हूँ वर्बली, उनको हम डबल एंट्री रिकॉर्ड करते हैं। ये बिजनेस ने क्या किया, लोन अक्वायर किया 10 लाख रुपए का। तो लोन किस तरह से बैंक ने दिया, बिजनेस ने अपना अकाउंट ओपन करवाया बैंक के अंदर, तो बैंक ने वो पैसे बिजनेस के बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिए, ठीक है जी। अब यहाँ पर ट्रांजैक्शन हुई है, ट्रांजैक्शन में लोन आया है, बिजनेस का लोन, बिजनेस ने लोन दिया है। लोन क्या है आपकी, लायबिलिटी है। इस ट्रांजैक्शन के से पहले बिजनेस की लोन लायबिलिटी सिफर थी, ज़ीरो थी। अब ये कितनी हो गई है, 10 लाख रुपए हो गई है।
अब ये लायबिलिटी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और हमने क्या पढ़ा है कि जब लायबिलिटी इंक्रीज होगी तो हम क्या करेंगे, credit करेंगे। तो हमारा यहाँ पर जो लोन है वो क्या हो रहा है, credit. अब हम क्या देंगे, सब एलिमेंट कौन सा यहाँ पर हमारा लोन। लोन जब हमें मिलेगा, लायबिलिटी इंक्रीज हुई, लायबिलिटी इंक्रीज होगी तो हम क्या करेंगे, credit करेंगे। कितनी अमाउंट से credit करेंगे, जितनी अमाउंट, जितनी वैल्यू की ट्रांजैक्शन है। दस लाख रुपए का मैंने लोन लिया है तो मैं क्या करूँगा, उसको दस लाख रुपए ही रिकॉर्ड करूँगा। दस लाख से credit हो गया। फिर वही बात, every transaction has dual impact, one is debit other is credit. Credit हमने आइडेंटिफाई कर लिया दस लाख रुपए। debit क्या है, बिजनेस के बैंक में पैसे आए हैं, बिजनेस के बैंक अकाउंट में पैसे आए हैं। बैंक का आपका क्या है, एसेट है, कैश एंड बैंक आपका एसेट है। एसेट इंक्रीज हुआ है तो बैंक के नाम से, अब यहाँ पर सब एलिमेंट कौन सा है, बैंक है। बैंक अगर इंक्रीज हुआ है दस लाख से तो बैंक क्या होगा, debit होगा आपका दस लाख रुपए से। जी ये आपका क्या हो गया दूसरा रूल। हमने पहले किया है कि एसेट और सेल को, इनकम को मैंने debit credit किया है, जो हमने रूल पढ़ा था। अभी मैंने क्या किया है, बैंक दोबारा ऐसे debit किया और मैंने यहाँ पर लोन क्या किया, इंक्रीज इन लायबिलिटी को मैंने क्या किया है, credit किया है। मैंने उस रूल को, मैंने आपको ट्रांजेक्शन को आपको रिकॉर्ड करके दिखवाया है। अभी हम एक और एग्जांपल लेते हैं कि बिजनेस ने अपने लोन का एक लाख रुपए वापस कर दिया है। पहले बिजनेस का लोन था इस ट्रांजैक्शन से पहले दस लाख रुपए, इस ट्रांजैक्शन के बाद बिजनेस का लोन जो रिमेनिंग रह गया है वो है एक लाख, सॉरी नौ लाख रुपए, क्योंकि एक लाख तो रीपे कर दिया है। तो बिजनेस की जो लायबिलिटी है, लोन लायबिलिटी, वो एक लाख से कम हो गई है। जी लायबिलिटी डिक्रीज हो तो हम क्या करते हैं, डिक्रीज इन लायबिलिटी debit करते हैं। तो मैं किस नाम से एंट्री पास करूंगा, लायबिलिटी के नाम से नहीं, liability element of financial statements है। मैं सब एलिमेंट, लायबिलिटी की जो सब एलिमेंट है जिसको मैं लोन के नाम से, जो रेलिवेंट ट्रांजैक्शन है, लोन मेरा एक लाख से कम हुआ, लोन लायबिलिटी है। जब लायबिलिटी कम होगी जितनी वैल्यू से, उसे मैं debit कर दूंगा। ये तो वही फिर ट्रांजैक्शन का rule, every transaction has dual impact, one is debit and other is credit. अब credit क्या होगा, मैंने लोन की रीपेमेंट की है, या तो कैश रीपे किया होगा या बैंक की चेक के थ्रू रीपेमेंट की होगी। अगर कैश के थ्रू की, अब कैश मेरा एक लाख रुपए कम हो गया है, इस कैश क्या एसेट है, डिक्रीज इन एसेट मेरा क्या होता है, debit होता है। जी देखें रूल याद करें, डिक्रीज इन एसेट मेरा क्या होता है, सॉरी credit होता है। अब कैश मेरा एसेट है, वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। अगर मैंने कैश की पेमेंट की है तो मैं कैश के नाम से, अगर मैंने बैंक की पेमेंट किया तो मैं बैंक के नाम से क्या कर दूंगा, credit कर दूंगा। ये कुछ एग्जांपल्स हैं आपको समझाने के लिए, थोड़ा बहुत जो मैंने अभी रूल्स बताए हैं उन रूल्स को मैं इंप्लीमेंट करवा रहा हूँ। इसका डिटेल प्रॉपर हम नेक्स्ट वीडियो में एक एग्जांपल करेंगे जिसमें एक नया बिजनेस स्टार्ट होगा, जिसमें कैपिटल इंट्रोड्यूस होगा। फिर हम उसमें को 20-25 ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड, मैंने एग्जांपल बनाऊंगा, उसकी हम डबल एंट्रीज रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है जी। फिर हम एक और एग्जांपल करेंगे, दो एग्जांपल रिकॉर्ड करके ये ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना सीखेंगे। 30-25 हमारी को ट्रांजैक्शन डबल एंट्रीज हम रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद हमने मतलब यह है कि जो बस रूल्स यही हैं, डबल एंट्री Accounting में रिकॉर्ड करने के रूल्स यही हैं। आपने ट्रांजैक्शन में आइडेंटिफाई करने हैं elements of financial position, sorry financial statements, assets, liabilities, capital, income, expenses. इन पांचों में से कौन से दो, क्योंकि हमने पढ़ा है कि every transaction has dual impact. अगर डबल इम्पैक्ट है तो दो एलिमेंट्स होने चाहिए। अब हमने आइडेंटिफाई करना है कि ट्रांजैक्शन में पांच में से कौन से दो एलिमेंट्स इस ट्रांजैक्शन में हिट हो रहे हैं। फिर हमने आइडेंटिफाई करना है कि डिक्रीज कौन सा हो रहा है और इंक्रीज कौन सा हो रहा है। फिर हमने कहना है कि अगर डिक्रीज ये हो रहा है तो क्या ये डिक्रीज हो तो हम debit करते हैं, credit करते हैं, ये रूल याद करने हैं। फिर हम डबल एंट्री रिकॉर्ड कर देंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम प्रॉपर डिटेल्ड एग्जांपल में प्रॉपर फॉर्मेटिंग में आपको सिखाऊंगा फॉर्मेट क्या है Accounting में, कि हम डबल एंट्री किस फॉर्मेट में रिकॉर्ड करते हैं, हम सीखेंगे। तब तक के लिए फी अमान।